खाद्य तेल में बढ़ रही गिरावट। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में मंदी से देसी बाजारों में भी खाद्य तेलों की कीमतों में गिरावट जारी है। पामोलीन का तेल सस्ता होने के कारण इंडोनेशिया में इसके स्टॉक में कमी आई है। सस्ता होने के कारण पूरे विश्व में पामोलिन और सीपीओ की मांग बढ़ गई है। इस मांग के बावजूद स्थानीय स्तर पर भाव मजबूत होने के कारण सीपीओ और पामोलिन के भाव टूटे हैं, क्योंकि इन तेलों के जो आगे के आयात के सौदे हैं उनकी कीमत मौजूदा भाव से भी कमजोर रहने की उम्मीद की वजह से सीपीओ और पामोलिन के भाव में गिरावट आई है। आने वाले दिनों में खाद्य तेल की कीमतों में और गिरावट का अनुमान लगाया गया है और sarson का तेल जल्द ही 103 रह जाने की उम्मीद जताई जा रही है। अक्टूबर के पहले हफ्ते में sarson की बिजाई पिछले साल के मुकाबले 20 दिन पहले शुरू हो जाएगी। sarson का कैरी ओवर स्टॉक पिछले तीन साल के मुकाबले अधिक रहने का अनुमान लगाया गया है। सोयाबीन का आगमन जोर शोर से शुरू होने वाला है और प्रदेश की मंडियों में नए सोयाबीन की शुरुआत फिलहाल हो चुकी है और इंटरनेशनल मार्केट में सोया तेल लगातार गिरावट की ओर बढ़ रहा है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि खाद्य तेलों में फिलहाल कोई तेजी की उम्मीद दिखाई नहीं देती है और बाजार गिरावट के साथ कारोबार करते हुए आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं। Bureau report, market times TV.